नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम निकाह हलाला का परिभाषा क्या होता है उसको अध्ययन करेंगे, जो कि विकीपीडिया पेज पर लिखा हुआ है। इस्लाम में शादी की एक प्रथा होती है निकाह हलाला। डेफिनेशन है, इस्लाम में औरत को तीन तलाक देने के बाद दोबारा उसी औरत से विवाह करने की प्रक्रिया को निकाह हलाला कहते हैं। यह विवाह यानी निकाह मुख्य रूप से सुन्नी मुसलमानों के कुछ संप्रदायों द्वारा किया जाता है, क्योंकि शरिया के मुताबिक अगर किसी पुरुष ने औरत को तीन तलाक दे दिया है तो उस पुरुष ने उस औरत का अपमान किया है, इसलिए अब वह पुरुष उस औरत से दोबारा तब तक शादी नहीं कर सकते जब तक कि वह औरत किसी दूसरे पुरुष से शादी कर तलाक न ले ले। दूसरे पति को तलाक देने में मजबूर नहीं किया जा सकता। अगर वह तलाक देना न चाहे तो यह दोनों पति पत्नी के रिश्ते के साथ जीवन बिताएंगे। अतः निकाह हलाला के लिए तलाकशुदा महिला किसी दूसरे पुरुष से शादी कर लेती है, उस पुरुष के साथ जीवन बिताएंगे। अतः निकाह हलाला के लिए तलाकशुदा महिला किसी दूसरे पुरुष से शादी कर लेती है तो उस पुरुष के साथ विवाह की संसिद्धि करती है और तलाक लेती है, ताकि उसे अपने पहले पति से पुनर्विवाह करना उचित हो सके। निकाह हलाला एक प्रक्रिया है जिसके हिसाब से अगर आपने अपनी पत्नी को तीन बार तीन तलाक दे दिया है तो आप उससे तब तक दोबारा विवाह नहीं कर सकते जब तक वो एक बार फिर किसी और से शादी न कर ले, साथ ही वह अपने दूसरे पति के साथ शारीरिक संबंध भी बनाए। और जब तुम अपनी पत्नियों को तलाक देते हो और उन्होंने इद्दत या इद्दाह पूरा कर लिया है तो उनको अपने पतियों से विवाह करने से मत रोको, यदि वे दोनों पति पत्नी वैध तरीके से विवाह करने का निर्णय लेते हैं। इस कानून से वह अल्लाह उनको राह दिखाता है जो अल्लाह पर ईमान रखने वाले हैं, और इसके बाद वह तुम्हारे लिए अधिक पवित्र हैं और तुम्हारा उस पर ज़्यादा अधिकार है, क्योंकि अल्लाह जानता है और तुम अज्ञानी हो। ये अल कुरान सूरत दो दो सौ बत्तीस से लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको फिर से हम पढ़ते हैं कि कुरान में क्या बात लिखी है। और जब तुम अपनी पत्नियों को तलाक, पत्नियों, पत्नी नहीं पत्नियों, और जब तुम अपनी पत्नियों को तलाक देते हो और उन्होंने इद्दत पूरा कर लिया है, यानी तीन महीने की अवधि होती है इद्दत की अवधि, तो उनको अपने पतियों से विवाह करने से मत रोको यदि वे दोनों वैध तरीके से विवाह करने का निर्णय लेते हैं। इस कानून से वह अल्लाह उनको राह दिखाता है जो अल्लाह पर ईमान रखने वाले हैं, और इसके बाद वह तुम्हारे लिए अधिक पवित्र है और तुम्हारा उस पर ज़्यादा अधिकार है, क्योंकि अल्लाह जानता है और तुम अज्ञानी हो। अप्रैल 2017 में बीबीसी के एक समाचार लेख ने खुलासा किया कि यूनाइटेड किंगडम यूनाइटेड किंगडम में निकाह हलाला के नाम पर कई ऑनलाइन सेवाएं उपलब्ध हैं।
जो महिलाओं का सामाजिक और यौन शोषण करते हैं। ये सेवाएँ किसी महिला को पैसे के बदले में एक आदमी प्रदान करते हैं, है ना। ये सेवाएँ किसी महिला को पैसे के बदले में एक आदमी प्रदान करते हैं जो उससे निकाह करे, शारीरिक संबंध बनाए और तलाक दे। सुप्रीम कोर्ट द्वारा तीन तलाक को अवैध माना गया है। अगर कोई भी मुस्लिम कॉल या मुंह से तलाक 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 बोलकर अपनी पत्नी को नहीं छोड़ सकता, इसमें विभिन्न प्रकार की सज़ा का प्रावधान है। Niqah Halala के बहुत से विकृत और विचित्र मामले सामने आ रहे हैं। तो ये है इसका डेफिनेशन। नमस्कार, जय हिंद।